नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस चैनल पर। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का ये क्लास थ्री है Practice Set का, जिसमें चुने हुए प्रश्नों को मैं बता रहा हूँ। और आपका CGTET के लिए समय बहुत कम है, आप इन videos को पूरा देखिए, नोट्स बना लीजिए और इतना ही पढ़ के आप जाइए और आपके 25 से 30 नंबर आ सकते हैं, क्योंकि ये प्रश्न वही वही जो रिपीट होते हैं और अक्सर पूछे जाते हैं। क्योंकि फिलोसफर की जो दी हुई थ्योरी है वो तो नहीं बदल जाएगी, वहीं से ही तो प्रश्न आएगा। शिक्षा शास्त्र पूरे फिलोसफर, मनोवैज्ञानिक, दार्शनिक हैं, उनसे संबंधित प्रश्न अधिकतर पूछे जाते हैं और कुछ प्रश्न आपके कॉमन सेंस से संबंधित होते हैं, सिचुएशन बेस्ड होते हैं कि ऐसा हुआ तो आप क्या करेंगे, वैसा हुआ तो आप क्या करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। एक अधिनियम जो अक्षम व्यक्तियों से संबंधित है, अक्षम व्यक्तियों से संबंधित अधिनियम है उन्नीस सौ पंचानवे का, तो वो हमें याद रखना है कि अक्षम व्यक्तियों से संबंधित है वो उन्नीस सौ पंचानवे का अधिनियम है, ऑप्शन फर्स्ट। निम्नलिखित में से कौन पीयर ट्यूटरिंग शिक्षण तकनीक का भाग नहीं है? प्रश्न में पूछा है कि भाग नहीं है उसको बताना है। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि पीयर ट्यूटरिंग शिक्षण में कौन-कौन सा भाग होता है। तो पीयर ट्यूटरिंग जो होता है उसमें ये जो भाग होते हैं उसके भाग होते हैं व्याख्या करना, पुनर्बलन और मॉडलिंग, ये तीनों उसके भाग होते हैं। पुनर्बलन मतलब जैसे बच्चे को पढ़ने के लिए या उत्तर देने के लिए एक तरह से अभिप्रेरित करना, ये होता है पुनर्बलन। जैसे कि हमने एक बच्चे को देखा कि वो जवाब नहीं दे रहा है और उसका सहपाठी जवाब दे रहा है, तो टीचर उसे कहता है कि जब वो जवाब दे सकता है तो तुम भी दे सकते हो, तो ये होता है पुनर्बलन। और व्याख्या करना मतलब समझाना, और मॉडलिंग मतलब किसी चीज़ को दिखा के दर्शाना कि इस तरह से कार्य किया जाता है। तो ये तीनों उसके भाग हैं और व्याख्या देना ये उसका भाग नहीं है। यहाँ पे लिखा है व्याख्या करना है और व्याख्या देना नहीं है, तो ये आपको याद रखना है कि व्याख्या देना ऐसा पूछा गया था और इसी को आंसर लिया गया था कि व्याख्या देना भाग नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, दो कथन दिए हुए हैं और बताना है कि दोनों कथनों में कौन सा सही है, कौन सा गलत है, या दोनों सही हैं या दोनों गलत है। तो पहला कथन ए, गरीब घर की लड़कियां ज़्यादातर विद्यालय त्याग देती हैं। दूसरा कथन आर, लड़कियां घर पर अपने छोटे भाई बहनों की देखभाल करती हैं। तो दोनों कथन बिल्कुल सही हैं, अभिकथन और कारण दोनों सही हैं। यदि किसी बच्चे की मानसिक आयु 12 और वास्तविक आयु 10 है तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? हमें पता है कि बुद्धि लब्धि का सूत्र होता है मानसिक आयु, मानसिक आयु, मानसिक आयु जो होता है उसका बटा होता है वास्तविक आयु, और उसके गुना में हम करते हैं पूरे के गुना में 100। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे मानसिक आयु दिया है 12, मानसिक आयु दिया है 12, तो हम लिख देते हैं 12 और वास्तविक आयु है 10 और गुना करते हैं 100 से, तो हमारे पास क्या आएगा, ये 10 दहम 100 और 120 हमारा आंसर आएगा। तो इस तरह से इसको हल करते हैं। और बता देता हूँ कि वास्तविक आयु और मानसिक आयु से संबंधित बुद्धि लब्धि का सूत्र दिया था स्टर्न और बिने ने, तो ये भी आपको याद रखना है। प्रश्न बनता है कि बुद्धि लब्धि का सूत्र किसने प्रतिपादित किया था, तो बुद्धि लब्धि का सूत्र जो है वो स्टर्न और बीने ने प्रतिपादित किया था। स्टर्न अलग व्यक्ति का नाम है और बीने अलग व्यक्ति का नाम है। और इतना तो आपको याद रखना है। इस तरह से भी प्रश्न पूछे गए हैं कि किसने प्रतिपादित किया था बुद्धि लब्धि का सूत्र। अगला प्रश्न देखते हैं। मौखिक उद्देश्य, मौखिक परीक्षा का उद्देश्य क्या है इन चारों ऑप्शंस में? तो हम देख लेते हैं कि मौखिक परीक्षा का उद्देश्य क्या क्या होता है। विद्यार्थियों की कठिनाइयों की पहचान करना, भाषा के धारा प्रवाह एवं लचीले प्रयोग की जांच करना, विद्यार्थियों के भाषाई कौशल को प्रयुक्त करने की क्षमता की जांच करना। तो ये तीनों ही उद्देश्य है, तो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देख लेते हैं। कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए निम्न में से कौन सा शिक्षण का सबसे अच्छा माध्यम है? कक्षा तीन की बात करी जा रही है, कक्षा तीन, तो कक्षा तीन सृजनात्मक क्रियाकलाप। सृजनात्मक क्रियाकलाप क्या होता है कि रचनात्मक क्रियाकलाप, जैसे कि बच्चों को हमने एक तरह का खिलौना आता है जिसमें ऐसे अलग-अलग, मैं थोड़ा आपको बताता हूँ कि अलग-अलग ऐसे डिब्बे होते हैं, ठीक है, अलग-अलग डिब्बे होते हैं, बहुत सारे डिब्बे होते हैं, कई इसके हिस्से होते हैं। हर हर डिब्बे में एक फ़ोटो का कुछ कुछ हिस्सा रहता है। जैसे मान लो एक तोता है तो, तो इस, इस, इस हिस्से में तोते का चोंच है, इसमें उसका आँख है, इसमें पैर है, ऐसे ही बाकी हिस्से। तो ये तीसरी कक्षा के बच्चों को उस चित्र को कंप्लीट करना होता है इन डिब्बों को जोड़कर, उनमें से खांचा होता है जिससे वो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। तो ये होता है सृजनात्मक क्रियाकलाप और ये कक्षा तीसरी छोटे बच्चों के लिए ये सबसे अच्छा माध्यम है उन्हें सिखाने के लिए। निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। तो जहाँ भी निःशक्त बालक, दिव्यांग बालक या विशेष आवश्यकता वाले बच्चे की बात की जाए तो समावेशी शिक्षा ही उसका आंसर होगा। समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा का मतलब होता है सामान्य बच्चों के साथ निःशक्त बच्चों को भी पढ़ाना, तो ये होता है समावेशित शिक्षा। अगला प्रश्न देखते हैं। आकलन का वह प्रकार जो कि विद्यार्थियों की प्रतिपुष्टि लेने तथा विद्यार्थियों की उपलब्धि एवं निर्देशात्मक तरीकों को बेहतर बनाने एवं विद्यार्थियों की कमजोरियों को दूर करने से संबंधित है, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है रचनात्मकता, रचनात्मक आकलन, उसे रचनात्मक आकलन कहा जाता है। देखिए क्या लिखा है, क्या लिखा है कि आकलन वह प्रकार है जो कि विद्यार्थियों के अधिगम की प्रतिपुष्टि लेने तथा विद्यार्थियों की उपलब्धि एवं निर्देशात्मक तरीकों को बेहतर बनाने एवं विद्यार्थियों की कमजोरियों को दूर करने से संबंधित है। यह रचनात्मक आकलन है, है ना। तो ये आपको याद रखना है कि आकलन का वह प्रकार जो कि विद्यार्थियों के अधिगम की प्रतिपुष्टि लेने तथा विद्यार्थियों की उपलब्धि एवं निर्देशात्मक तरीकों को बेहतर बनाने एवं विद्यार्थियों की कमजोरियों को दूर करने से संबंधित है, वो रचनात्मक आकलन है। अगला प्रश्न देखते हैं। संवेगी गत्यात्मक अवस्था में शिशु अपने वातावरण का अन्वेषण करते हैं। तो देखिए संवेगी गत्यात्मक इसके प्रश्न में ही लिखा है और यही उसका आंसर भी है, संवेगों एवं गत्यात्मक क्रियाओं द्वारा। तो ऐसा प्रश्न तीन बार कई बार पूछा जा चुका है, इसको आपको याद रखना है।
विकास की किस अवस्था को गैंग एज कहा जाता है? तो ये आईएमपी प्रश्न है। विकास की गैंग एज कहा जाता है किस अवस्था को? तो इसका सही आंसर है बाल्यावस्था। अगर ऑप्शन में बाल्यावस्था की जगह उत्तर बाल अवस्था दिया हो तो ये भी आपके लिए सही होगा। उत्तर बाल्य अवस्था भी आपके लिए सही होगा, ये आपको याद रखना है। और बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था दोनों हो तो आपको उत्तर बाल्यावस्था को ही चुनना है। अगला प्रश्न देखते हैं, यूनेस्को की 21वीं सदी के लिए शिक्षा संबंधी रिपोर्ट का शीर्षक क्या था? देखिए ना, यूनेस्को यूनेस्को जो बच्चों से संबंधित एक संस्था है, वैश्विक संस्था है, उसने एक रिपोर्ट जारी किया था और उसका शीर्षक दिया था लर्निंग द ट्रेजर विदिन। तो ये आपको याद रखना है, प्रश्न पूछा जा सकता है। शिक्षा की प्रक्रिया का कौन सा उपागम अधिगम अधिगमनकर्ता को केंद्र में रखता है? अधिगमनकर्ता मतलब जो सीखने वाला बच्चा है उसी को कहा जाता है, ना कि शिक्षक को रखा जाता है बल्कि बालक को रखा जाता है, तो उसको कहा जाता है सृजनात्मक उपागम। इन चारों ऑप्शन में सृजनात्मक उपागम ही सही आंसर होगा। अधिगम प्रभावित होता है, देखिए तो अधिगम सामाजिक अंतःक्रिया से भी प्रभावित है, अंतर्व्यक्तित्व संबंध से भी और दूसरों के संप्रेषण से भी। इस तरह से सही आंसर क्या हो गया, ये सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने कहा कि बच्चे संसार में लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं? तो ये कहा था चॉम्स्की ने, नोम चॉम्स्की। आपको सिर्फ चॉम्स्की याद रखना है, उनका जो पीछे का नाम है, पिछला नाम है, लास्ट नेम है, वो याद रखना है कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के साथ जन्म लेते हैं बच्चे, ऐसा कहा था चॉम्स्की ने। तो लैंग्वेज चॉम्स्की, लैंग्वेज चॉम्स्की, ये आपको याद रखना है। देखिए एकवी, एकवी और चॉम्स्की एक जैसे साउंड कर रहे हैं तो ऐसे ही आपको याद रखना है, एकवी चॉम्स्की, एकवी चॉम्स्की, इस तरह से याद रखना है। वैज्ञानिकों से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, C W S N, C W S N का मतलब होता है child with special need. Child with special need मतलब विशेष आवश्यकता वाले बच्चे। इन बच्चों को पढ़ाने एवं शिक्षकों हेतु कौन सी बैठक अवस्था आदर्शवाद है? तो हम सबको पता है कि गोलाकार बैठक अवस्था और यू आकार की बैठक को ही आदर्श अवस्था माना जाता है। ठीक है, तो ये आपका एकदम सही है, गोलाकार और यू आकार की। चाइल्ड विद डिसेबिलिटी मतलब विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के संदर्भ में। तो 1 से 15 तक का प्रश्न का उत्तर हमने बता दिया, 16 से 30 तक का उत्तर अगले वीडियो में बताया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही और धन्यवाद आपका।